तो स्वागता मेरी एक न्यूव वीडियो में आज की वीडियो पिछली वीडियो की तरह ही बहुत इंट्रस्टिंग वाली है अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप सीधा सर्च करके लिख सकते हैं आतो इनका मैं लिंक जहें हो डिस्क्रिप्शिन में बिड है कि पूरी ओवराल वर्ल्ड में जितने भी कंट्री रहें उनकी जीडीपी को सबको अगर हम एड कर दें एक साथ तो कितनी बनती है कितने पैसे बनते हैं और क्या आपको पता है कि जैसे इंस्टाग्राम ट्विटर एंड फेस्बुक जैसे बड़े-बड़े प्लैटफॉर प्लैटफॉर्म प्लैटफॉर्म पर इस दुनिया जूपसे लंबा नाम से अगर नहीं पता थो बने रहें यह वीडियो में पूरी बिल्डिंग तक और मजा लीजिए बुर्ज खलीफा जो UAE में लोकेटेड एक शांदार बिल्डिंग है जो वर्ल्ड की सबसे बड़ी बिल्डिंग है सबसे टॉलिस्ट बिल्डिंग है जो 2717 फीट बड़ी है और जिसमें 160 से भी ज्यादा फ्लोर्स है मतलब कि एक फ्लोर दो फ्लोर देखें होंगे ना घर पर वन फ्लोर सेटिंग फ्लोर तो उसमें 160 से भी ज़्यादा फ्लोर मतलब देख सकते हो अगर आप एक फ्लैट की बिल्डिंग देख लो एक सोसाइटी देख लो तो इसमें भी 13 14 फ्लोर पर कितना बड़ा देखते है तो वह 160 फ्लोर जै कभी देखने का मौका मिले तो बताना मुझे तो बहुत इंट्रेस्टिंग है मैं भी जाता हूं उसको देखना लेकिन क्या आपको बता है कि इसकी मेकिंग की जो कंस्रुक्शन कॉस्ट है उसकी कितनी है तो जानके हैरान हो जाओगे वह है 1.5 बिलियन डॉलर मतलब 1.5 मिलियन नहीं बिलियन डॉलर जो की इंड कि इस तक आपने कितने बर्ट देखिया चास्टिंख घएगा देख सकते हैं आप स्क्रीन वाच नमेश एक वाचिस हम पहनते हैं जाया तर बोईस को वाचिस पहनना परसंद होते हैं गल्ज भी वाचिस पहनती हैं लेकिन आपको बता है आज तक की पूरे वर्ड में सबसे महंगी वाच कुन सी है तो आपको बता दू हम उसका नाम है ग्र अच्छी हुए एक वाच है जिसकी कीमत है करीबन 55 मिलियन डॉलर्स वो कि इंडियन रुपीज में हो जाते हैं फोर अरव वन करोड सेवन्टी सेवन थाउजन और फाइवंडर्ड रूपीस कोई वह ने खरीदेगा इसा है असक्तान तरन होएजन के बारे में तो जाना ही होगा न जो वल्ल के टॉल एच्छ परसन लेकिन वह मैं में आते हैं अगर ऊम तवलिष्ट वोमेन की बात करेंगे पूरे वल्ल में तो उनका नाम है मैंकी करंद और उनकी फोटो आप देख सकते हैंपे और उनकी ऐच सेव मैंने पहले भी बता दिया था स्टार्टिंग में जिसने की शोशल मीडिया प्लैट्फॉर्म्स हैं बड़े-बड़े इंस्टाग्राम ट्विटर हो गया फेस्बुक हो गया तो इन पे जो फेक अकाउंट्स आपने सुना होगा बहुत बार बनते रहते हैं अलग-अलग नाम पुक और इन पर कितने नियुमेरिकल वेल्यू में कितने हैं फेक अकाउंट्स जो ट्विटर है उस पर 20 मिलियन याने की 20 नहीं दो करोड़ के आसपास रहते फेक अकाउंट्स हैं इंस्टाग्राम तो एक ही लेवल उपर है से उसके 95 मिलियन याने की 9 करोड़ पचास नहीं 200 मिलियन नहीं सीधा 1.1 बिलियन वाइस सहाब लोगों का तो आजकर कुछ पता ही नहीं होता है कभी भी कोई भी फेक फ़ला पहले भी नाम बताये थे छोटे चोटे नाम होते हैं जो हम आज-पास सुनते रहते हैं कभी भी पूरी जिन्दगी में कि जी का नाम इसका नाम यह स्क्रीन पे नीचे आ गया है मुझे पढ़ नहीं सकता मैं इसको बताओ यह क्या है पहले के दो शब्द पढ़ सकता हूं मुश्यल से उसके बाद तो पढ़ता ही नहीं क्या आप ही पढ़के बताओ और जो इस वर्ड को पूरा अच्छी से पढ़ सकते हैं प अलग चाइना का अलग GDP के हसाब से हम बता सकते हैं कि कौन सी कंट्री कितनी रेच है कितनी उसकी एकानोमी डिवलप्ट है तो क्या आपको बता है कि अगर जितनी भी 195 टोटल कंट्री से पूरे वल्ड में अगर हम उनको कंबाइन उनकी GDP को कंबाइन कर देंगे तो कितनी GDP तो आप जानके हरान हो जाएंगी वह आएगी 80 trillion dollars मतलब कि कोई एक देश भी नहीं इतना है मतलब 80 trillion dollars सबको मिलाकर 80 trillion dollars कि उनकी GDP बनती है जो इंडियन रूपीज में देखें तो मैं नहीं बता सकता आप खुद गूबल कर लीजिए तो को बता है कि इस दुनिया में जासे ह देखा कि सबसे महेंगी वाच कुन सी है तो क्या इस पूरे universe में इस पूरी दुनिया में इस पूरे universe में मतलब कि solar system galaxy और सब मिलाकर जितना भी पूरा बनता है पूरे universe में सबसे महेंगी चीज कौन सी हो कई planet नहीं है सबसे महेंगी चीज एक asteroid है जिसका नाम है 16 psych और उसकी कीमत अगर हम देखें वो पूरा iron और nickel से बनाव उसकी कीमत है 10,000 quadrillion dollars यानि कि पूरी countries मिलके भी उसको नहीं खरीद सकती इतना महंगा है वो मतलब किसी से खरीदना तो नहीं है लेकिन अगर कोई ओन करता हुदा तो कोई भी खरीद नहीं सकता था उसको मतलब कि पूरे countries क कि हमने पिछले ही फैक्ट में जाना कि पूरी countries की अगर GDP मिला दे तो वह भी 80 ऐटी ट्रिलियंज बनती है 80 ट्रिलियंज बनती है only 80 ट्रिलियंज डॉलर्स और इसकी अकेले की है 10,000 quadrillion डॉलर्स तो यार अब इतने interesting facts बताई दी है मैंने तो वीडियो को लाइक करना तो ब सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं वीडियो बनाओ वह सबसे पहले आपके पास वाचे थैंक्स वर वाचिंग में